तो यह वेलकम बैक माई चेनल वंस एगेंड तो गाइज इस वीडियो में जो बात करने वाले हैं मुंति नंदन बगणा गडवाल इन्वर्सिटी के बारे में तो गाइज अगर आपने भी जो है जो है जो है मेरिट फॉर्म भराता ठीक है जो भी है जिसके लिए और अगर आ मेरिट में नाम आ चुका है दो मेरिट आ चुकी है जैसा कि मैंने वीडियो पहले ही अप्लूट कर दिया दूसरी मेरिट आज आई है ठीक है और एक मेरिट जो है आपकी जो फ्राइडे को आगे दी तो गाइस दो मेरिट ओलेडी आ चुकी है तो जिनका जो है इस मेरिट मे जो लिंक है वह एक्टिवेट कर दिया है आज से तो वह कैसे करना है ओनलाइन पैमेंट कैसे करेंगे आप तो सबसे पहले आपको जो है है एचन्वे की वेबसाइट जो है खोल देनी है ऊपन कर देनी है इस तरह का पेज खुलेगा ठीक है यहां पर देखिए राजिशन फॉर बी यह और भी असी ठीक है तो इस पर आपको क्लिक करना है जैसि आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको निची आना है अब द दाल देना है तो इमेल डालने के बाद आपको कैप्चा को डालना है उसके बाद इसको लॉगिन कर देना है ठीक है तो कैप्चा आपको जरह ढंग से डालना है ठीक है तो जैसे लॉगिन होगा इस तरह से ओपन हो जाएगा ठीक है इस तरह से क्या हो जाएगा ओपन हो जाएगा अब इसको यहांपे क्या करना अगर आपको यहां पर कोई देके निचे आएंगे यहां पर देखिये एह त्प्शन्स आग है academic detals update और प्रिंट perform pay additions भी withdraw देखे withdraw आपको नहीं करना है ठीक है अगर आप ने withdraw कर लिया तो इसका मतलब जो है आप इस जो है प्रोग्राम एडिशन रेल लेना चाहते हैं आप इस addition को cancel करना चाहते हैं इसलिए withdraw आपको नहीं करना है withdraw के वल उनके के लिए है सपोच की मैंने जैसे यहां पर इस दिखाइए यह किस धूरीट ने दो यहां पर दो कूल एप्लाई किया था तो अब यह क्या करेगी कि एक का विडैडर करे गई क्यूंकि अगर विड्रॉ करेगी तो यहां से एक एड़िशन कैंसल हो जाएगा और एक सीट जो है जो वेटिंग में होगा नेक्स्ट मेरिट में उसको यहां पर मिल जाएगी ठीक है तो विड्रॉर नहीं करना है विड्रॉर केवाल वहीं कंडिट करेंगे सह Aufgabe आपने 3-4 कोर्सेश के लिए एपलाई किया है और सब में आपका नाम आगया तो आप लेंगे एक में एडिशन लेंगे बाकी में तो एडिशन लेंगे नहीं एक साथ में तो तीन आप विड्रो कर देंगे तो वो क्या होगा कि वो जो तीन विड्रो किये वो तीन जो सीटें है वो आपकी जो नेक्स जो आ एप्लिकेशन पर करदेंगे जैसे किलिक करदेंगे यहां पर आपका एडिशन जो यह वाला है इसके लिए आपका कैंसल हो जाएगा ठीक तब देखें यहां पर आपको क्या करना है मैं एक चीज बता दूम अगर आप अपडेट करने से पहले अगर आप यहां पर अपने डॉकुमेंट को अपडेट करना चाहते हैं तो आप अपडेट एकडेट डेटेल्स पर क्लिक कर लिए ठीक है और एक चीज में और आपको बता दूंगाइज मुबाइल में अगर आपको दिक्कत होती तो आप इसको डेस्क टॉप साइट में ओन करेंगे तो आपको अच्छा से दिखेगा यह ठीक है इस तरह से दिखेगा तो अब देखें यहां पर अगर आपको एकडिमी डिटिल्स मे तो यहां से आप चेंज कर सकते हैं ठीक है यहां से आप चेंज कर सकते हैं पूरा अगर आपको कोई चेंज करना है उसके बाद इसको चेंज कर लिया है उसके बाद सीवें अप्लोट डॉकुमेंट से भी करना है यहां से भी आप जो है जो फोटो वगेरा जो है अप्लोट कर सकते हैं ठीक है अगर आपको लगता है कि मैंने जो है गलत जो है डॉकुमेंट्स अप्लोट किया है धंग से नहीं किया अप्टोट ठीक है तो यहां से भी आप अप्लोट कर सकते हैं उसके बाद सम्मिट एंड गो टू डाशबूर्ट अब देखिए सब कुछ अपडेट तो अप्डेट महां से कर सकते हैं टिक है कहने का मतलब यह है है उसके बाद आपको क्या करना देखिए यहां पर आ जाएगी जतनी भी सोगी अब जैसे हैं यह प्रोग्राम से आपका BC मेहत गुरूप का है यह ठीक है अब जैसे यहां पर देखिए जो रिफंडबल फीश है 600 रुपए ठीक है एक्जामनेशन पीश 750 है आईडी कार्ड की 40 रुपए है पूर बॉइज असिस्टेंट 20 रुपए है रेडिंग रूम फैसिलेटी यानि जो लाइबरी है 50 रुपए प्रशन पी 40 रुपए यहां पर फीश है ठीक है उसके बाद पैमेंट गेट वे प्रोसेस पर किलिक करेंगे जैसी किलिक करेंगे और लेडी यह आपका बैंक के पीज में ले जाएगा यहां पर पैमेंट देख सकते हैं आप क्रेडिट का डेविट का नेट बैंकिंग तो यहां पैमेंट कर सकते हैं तो यहां से आप जो है पैमेंट कर देंगे पैमेंट करने के बाद इसका क्या करना है प्रिंट निकाल देना है ठीक है तो प्रिंट आउट इसका निकाल देंगे और यह आपका बाद में जब आप फिजिकली जो है डॉकमेंट वहरिफिकिशन के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपका यह सम्मिट होगा वहाँ पिसलिए आपको जो है इसका प्रिंट निकालना ही निकालना है ठीक है तो प्रिंट निकाल देना है अगर आपने कोई अपडेट की है यह अपडेट नहीं भी किया है तो तब भी आप प्रिंट निकाल दीजिएगा ठीक है उसके बाद एड़िशन फी यहां से आपको पे करनी है तो पे करने के बाद यहां से आप क्या कर देंगे अपना लॉग करना है यह जो आपका है ठीक है अप्लिकेशन की जो एड़िशन फी है आपका जो कोर्सेस के लिए इस तरह से पी करना है आपको